So the question is, a 2 kg brick begins to slide over a surface which is inclined at an angle of 45 degree with respect to horizontal axis. The coefficient of static friction between their surfaces is. तो आपसे बोला है कि भैया ये एक इंक्लाइंड प्लेन है जिसका जो इंक्लाइनेशन एंगल है ये 45 डिग्री है, ठीक है। इस पर कोई 2 केजी ब्रिक रखा है जो कि जस्ट स्लाइड करना स्टार्ट करने वाला है, तो इसका कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा? स्टैटिक वाला दिया है, ठीक है, कोई सा भी दे, कोई दिक्कत नहीं है। तो भैया आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे सिंपल मेथड यही है और एक ही मेथड है कि इसके आपको कोएफिशिएंट करने पड़ेंगे। तो इसके कोएफिशिएंट बनाइए, है ना, कंपोनेंट बनाइए, मतलब मेरा मतलब ये है। तो ये 45 डिग्री है तो बेटा इसका टू जी जो है वो तो नीचे की तरफ लगेगा, है ना। टू जी मतलब 20, जी की वैल्यू 10 दे रखा है क्या? नहीं दे रखा, तो टू जी बोल दो इसको सिंपली, है ना, टू जी हो जाएगा। तो अगर ये एंगल 45 है तो बेटा ये 90 हो गया, तो ये कितना हो जाएगा आपका फिर से 45। इसके कंपोनेंट बताए, एक तो यहाँ पर होगा और एक इधर की तरफ होगा, तो इसका एक कंपोनेंट कितना हो जाएगा आपका टू जी। अगर ये 45 है तो ये वाला एंगल भी 45 होने वाला है, तो टू जी कॉस 45 हो जाएगा और इधर हो जाएगा टू जी साइन 45, ठीक है। आपको डायरेक्टली नोट्स में आपके टीचर ने बता रखा होगा कि अगर ये एंगल थीटा है और ये टू के जी है या कोई भी एम है तो इसका एम जी कॉस थीटा इधर होगा, एम जी साइन थीटा इधर होगा, सिंपल सी बात है। तो बेटा ये स्लाइड किसकी वजह से करेगा, ये स्लाइड करेगा two G sine forty five की वजह से, two G cos forty five की वजह से, तो ये इसके ऊपर रखा रहेगा, बात समझ में आई। तो स्लाइड करने के लिए जिम्मेदार ये है। जब मोशन इधर होगा तो फ्रिक्शन किधर की तरफ होगा आपका, इधर की तरफ। जब मोशन इधर होगा तो फ्रिक्शन किधर की तरफ होगा आपका, इधर की तरफ। इसमें कोई डाउट किसी को नहीं, ठीक है। तो भैया जस्ट, जस्ट स्लाइड की बात हो रही है, यानी ये क्या कर रहे हैं, कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल आउट करेंगे, ये जस्ट इसके बराबर ही है, बात समझ में आई? अगर ये काइनेटिक होता तो इधर की तरफ कोई ना कोई एक्सेलरेशन होता, यानी ये वाला फोर्स इस फ्रिक्शन फोर्स को ओवरटेक कर चुका होता, ठीक है। तो जस्ट स्लाइड है मतलब एज, एज वाली बात हो रही है, ठीक है। तो इसका नॉर्मल फोर्स किधर होगा, ऊपर की तरफ होने वाला है, क्लियर है। इस नॉर्मल फोर्स की वजह से तो फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू निकालेंगे हम। तो पहले हम नॉर्मल, पहले ये वाले कंपोनेंट बराबर कर देते हैं, तो ये वाले कंपोनेंट बराबर होंगे तो ये स्लाइड जस्ट स्लाइड की कंडीशन की बात कर रहे हैं बराबर की। तो two G sine forty five ये किसके बराबर हो जाएगा आपका, फ्रिक्शन फोर्स के बराबर, क्लियर है। तो हमें फ्रिक्शन फोर्स के म्यू एस की वैल्यू निकालना है। फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, F is equal to mu N, यही होता है ना। अब नॉर्मल फोर्स की वैल्यू क्या होगी बेटा, नॉर्मल फोर्स को ये इसको कंपोनेंट, अ, इक्वेट कर रहा होगा, तो नॉर्मल फोर्स कितना है यहाँ पर, two G cos forty five, two G cos forty five, तो एन की वैल्यू यहाँ रख दो, तो ये हो गया आपका two G sine forty five mu S N की वैल्यू हो जाएगी आपकी two G cos forty five. Two G से टू जी खत्म हो गया, इस कॉस फोर्टी फाइव को नीचे लेके आओ तो कितना हो गया भैया tan forty five, tan forty five is equal to mu S, tan forty five की वैल्यू होती है वन, तो म्यू एस कितना हो जाएगा बेटा आपका वन। और ये तो डायरेक्टली फॉर्मूला भी होता है कि mu S is equal to tan theta होता है, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ स्लाइडिंग, ठीक है। तो कितना आ गया इसका आंसर वन, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है।